तो है दोस्तों, फिर से एक कंपनी लेके आए हैं आपके लिए, ज़बरदस्त कंपनी। देखिए, किसी भी कंपनी में सबसे ज़्यादा मेन चीज़ होती है उसके जो शेयर होल्डिंग पैटर्न होता है। इस कंपनी का अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देखेंगे तो बहुत ही शानदार है। प्रमोटर्स के पास देखिए बीस परसेंट है, चलिए ये मान लेते कम है, लेकिन यहाँ देखिएगा आप कि F I I thirty nine percent हो चुके हैं और जो कभी जीरो हुआ करते थे बिल्कुल, और जो डी आई आई हैं उन्होंने बना के रखी है अपनी अभी भी चार परसेंट के आसपास। पहले थोड़ी ज़्यादा होती थी, हल्की सी सेल हुई है, लेकिन फिर भी ठीक है, बहुत ज़्यादा सेल नहीं हुई है, लगभग आधा परसेंट सेल की है इन्होंने। और पब्लिक के पास देखेंगे तो जहाँ पिछहत्तर परसेंट हुआ करते थे वहाँ है सिर्फ अब छत्तीस पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट। और देखिए एफ आई आई के आने का कारण है, एक बहुत बड़ा रीज़न है इसमें कि दस साल में देखिए पैंतालीस परसेंट से सेल्स ग्रोथ बढ़ी है, पाँच साल में एक सौ चौदह और पिछले तीन साल से दो सौ परसेंट और इस साल तो कमाल ही कर दिया तीन हज़ार तीन सौ तेरह परसेंट। साथ ही साथ अगर हम प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो दस साल में चौंतीस परसेंट, पाँच साल में उनसठ परसेंट, तीन साल में एक सौ पंद्रह और इस साल बहुत ही शानदार तीन हज़ार दो सौ छियालीस परसेंट। मतलब बहुत ही ज़्यादा एक उम्मीद है कि कंपनी इस साल जो है बहुत तगड़े रिटर्न एक देने वाली है, इसीलिए डी आई ने भी सॉरी एफ I I ने भी इसमें एंट्री ली है। और सी जी आर देखेंगे तो जिस हिसाब से देखिए प्रॉफिट बढ़ा है और सेल्स बढ़ी है, उस हिसाब से प्रॉफिट अभी सिर्फ 86 परसेंट ही बढ़ा है, बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ा है। और रिटर्न इन इक्विटी दिया है इस बार तीन सौ छिहत्तर परसेंट का, तो इसकी जो है स्टॉक सी ए जी आर जो है बहुत बढ़ने की संभावना है अभी भी। यहाँ से आपको दस से पंद्रह गुना भी होते हुए आपको दिख सकता है। यही मेन कारण है एफ I आई के एंटर लेने का इसमें इतनी बड़ी क्वांटिटी के साथ। तो देखिए कॉन्ज और प्रोज देख लेते हैं तो कुछ, तो कॉन्ज में बस यही है कि बीस परसेंट की होल्डिंग है प्रमोटर्स के पास, लेकिन अब आप प्रमोटर होल्डिंग आपने देखी है सबकी, तो बहुत शानदार एक लगा पैटर्न। हो सकता है प्रमोटर्स के पास इतना पैसा ना रहा हो जो अपनी होल्डिंग बढ़ा पाएँ वो, नहीं तो ज़रूर बढ़ाते जिस हिसाब से कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है। और दोस्तों देखिए बहुत मेहनत लगती है यार ऐसे स्टॉक ढूंढने में जिसमें प्रोज ही प्रोज हो कॉन्ज हो ना, तो प्लीज़ इसके लिए एक लाइक, एक शेयर और एक सब्सक्राइब ज़रूर करने। और आप डिस्कस करने चाहते हैं किसी स्टॉक को तो वो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उसके ऊपर एक वीडियो बना दी जाए। और प्रोज देखते हैं, देखिए कंपनी डेब्ट फ्री है और एक डिविडेंड यील्ड देती है ये आठ परसेंट का, और पिछले पाँच साल में सी ए जी आर दे रखा है इसने उनसठ परसेंट का। कंपनी की कुछ सेल्स वगैरह देख लेते हैं तो यहाँ आप देखेंगे, देखिए कभी बारह करोड़ हुआ करती थी, बारह से बढ़कर चार सौ पैंतालीस करोड़ हो चुकी है। और प्रॉफिट आप देखेंगे तो कभी जो लॉस हुआ करते थे, ये प्रॉफिट ना होकर लॉस हुआ करते थे, ये एक सौ छियासी करोड़ के प्रॉफिट में कंपनी आ चुकी है। शानदार एक प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया है। और ईपीएस अगर देखें तो जहां माइनस में ईपीएस हुआ करता था वहां है प्लस में अट्ठाईस पॉइंट पिचासी का। शानदार एक ईपीएस में भी बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है। कंपनी का नाम है standard industries limited. और देखिए इसका एक नोटिस आ रखा है जिसमें बताया गया है कि चौदह नवंबर को इसका रिजल्ट आना है, जिस कारण कंपनी में आपको एक शानदार तेज़ी 3.75% की देखने को मिली है। आज कंपनी का मार्केट कैप देख लेते हैं, सिर्फ एक सौ सत्तासी करोड़ की कंपनी है। उनतीस का इसका करंट प्राइस है। मार्केट का जो इसका हाई हाई है वो है इकतालीस रुपये और लो है ग्यारह रुपये चालीस पैसे पे। और देखिए पी बहुत ही सस्ता है एक का, तो बहुत सस्ता मिल रहा है। बुक वैल्यू बाईस की है तो बुक वैल्यू के आसपास ही मिल रहा है। डिविडेंड भी कंपनी देती है और आर ओ ई तीन सौ छिहत्तर, आर ओ सी दो सौ चौवन परसेंट का है। तो दोस्तों अच्छी कंपनी मेरे को लगती है, इन्वेस्ट इसमें किया जा सकता है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।